Hey guys welcome to my channel auto care दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए लेके आऊँ फिर से एक stock condition car. Stock condition के साथ साथ अपन इस गाड़ी को एक एंटीक कार भी कह सकते हैं, क्योंकि ये गाड़ी काफ़ी पुरानी है। अगर इसकी कंडीशन के हिसाब से देखें तो ये गाड़ी 2022 Model लग रही है, बट ये गाड़ी 2003 का Model है। ऑल ओरिजिनल स्टॉक कंडीशन जैसी शोरूम से निकली थी उस समय, उसी कंडीशन में आज भी मौजूद है। आपको तो पता ही है, अपनी सभी गाड़ियाँ शोरूम कंडीशन के अंदर होती हैं। बहुत से लोग जो Maruti 800 के फ़ैन हैं, उन सभी के मैसेजेस आ रहे थे, सर हमें Old जनरेशन Maruti 800 चाहिए, या अपन कह सकते हैं टाइप टू वाली Maruti 800 जिसके अंदर यूरो टू इंजन हो। तो भाई आप सभी की डिमांड्स फुलफिल करना ही हमारा काम है। मैं आप सभी के लिए Old Maruti 800 इतनी सुपर्ब कंडीशन में लेकर आया हूँ, जैसी आपको ऑल इंडिया में कहीं नहीं मिलेगी। रिसेंटली इस गाड़ी में New Tyres इंस्टॉल करवाए हैं। वैसे तो आप सभी को पता ही है, जितनी genuine cars auto care YouTube channel पे मिलती है, वैसी गाड़ियाँ आपको ऑल इंडिया में कहीं भी नहीं मिलेगी। हमारी गाड़ियाँ ऑल जेन्युइन होती है, विद गारंटी के साथ होती है, कंपनी सर्विस रिकॉर्ड होता है। अगर आप इस गाड़ी को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। 2003 Model मारुति इस कंडीशन में मिलना दोस्तों एक नामुमकिन सी बात है, पर मैं आपके लिए लाता रहूँगा हमेशा स्टॉक कंडीशन गाड़ी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऑटो केयर युटुब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बात करते हैं इसके रियर लुक के बारे में। रियर में अगर आप देखोगे तो इसकी टेल लाइट का डिज़ाइन जो आपको थोड़ा फ्लैट देखने को मिलेगा। इससे नेक्स्ट जनरेशन मारुति में आपको थोड़ी उभरी हुई लाइटें मिलती थी। यहाँ पे आपको मिलती थी मारुति सुजुकी की बैजिंग, यहाँ पे 800 की बैजिंग बी एस टू इंजन के साथ आती थी उस समय। दोस्तों ये स्टैंडर्ड Model है, ये नॉन एसी Model है। एक छोटा सा बूट स्पेस आपको मारुति में मिलता था। ये देखिए इसका डिग्गी का कलर बिल्कुल जेन्युइन आज भी वैसा ही है, कहीं भी रस्टिंग नहीं है पूरी गाड़ी में। और ये इसकी टूल किट और ये इसका स्पेयर व्हील जो कि Company Fitted है। दोस्तों इस गाड़ी के सभी टायर्स Company Fitted थे, वो बहुत ज़्यादा सूख चुके थे, इसीलिए हमने इस गाड़ी के ऑल टायर्स अभी न्यू इंस्टॉल करवा दिए हैं। इसके Company Fitted Tyres भी हमारे पास Available हैं। New Tyres विद आपको जीएसटी बिल के साथ मिलेंगे। बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल की। बिल्कुल एक स्लीक एंड सिंपल डिज़ाइन के साथ आती थी Maruti 800, सिंपल डोर पैनल्स। दोस्तों ये मारुति सुजुकी का सिर्फ एक ओवरव्यू वीडियो है। इस गाड़ी की आपको मैं एक झलक देना चाहता हूँ। अगर आप इस गाड़ी का कंप्लीट रिव्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे आई बटन में आपको हमारी Maruti 800 की रिव्यू वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसकी कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हैं। कुछ ऐसा दिखता है इसका रियर से डैशबोर्ड, एक छोटा सा sporty and boxy type dashboard मिलता है। भाई इस गाड़ी की खिड़कियों की जो आवाज़ है ना खुलने और बंद होने की, मुझे तो बहुत प्यारी लगती है, और आपको कैसी लगती है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ये देखिए इसकी मीटर रीडिंग ओनली 43,000 किलोमीटर्स ही रनिंग है इस गाड़ी की। यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिलते थे। ये स्टीरियो 2003 में जो मारुति ने दिया था जेन्युइन स्टीरियो है, आज शायद ही आपको किसी गाड़ी में देखने को मिलेगा। और ये इसका छोटा सा ग्लो बॉक्स।
और ये इसकी दूसरी चाबी जो कि अनयूज्ड है। ये एक्स्ट्रा लाइट्स जो उस समय मारुति देती थी। ये इसकी सर्विस बुक्स। उस समय मैंने इसका एक बिल देखा था, ओनली फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में इसकी ऑयल सर्विस हुई थी। ये इसके Company Fitted मैट्स जो आज तक चेंज नहीं करवाए गए हैं। एक अच्छे सीट कवर से इंस्टॉल करवाए गए हैं। इसका कैबिन तो आपको पता ही है यार, बड़े बड़े कांच के साथ बड़ी अच्छी वाली फील आती है इसके अंदर बैठकर मुझे। बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। खिड़की थोड़ी ज़ोर से बंद करने पर तो भाई ऐसे साउंड आती है जैसे कोई बंदूक से गोली चली हो। ये देखिए स्टॉक कंडीशन कार्स का कुछ ऐसा होता है इंजन, बिल्कुल सील पैक, कहीं भी रस्टिंग नहीं है पूरे इंजन में। आज भी सभी मार्किंग मौजूद है। ये देखिए कोई भी इसका नट बोल्ट आज तक ओपन नहीं हुआ है। मारुति सुजुकी का काफ़ी पॉपुलर इंजन रहा है ये। Maruti 800 में आपको मिलता है three cylinder inline 800 CC petrol engine जो 37 bhp की पावर और 59 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है 5000 आरपीएम पे। एंड इसमें आपको 17 टू 18 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज मिल जाती है 28 लीटर के पेट्रोल फ्यूल टैंक से। अब सुनते हैं इसके 2003 Model पेट्रोल इंजन की साउंड। भाई सच पूछो ना, इसका पेट्रोल इंजन आज भी एक शेर की तरह दहाड़ रहा है और मुझे इसकी सबसे अच्छी बात यह लगी, कैबिन के अंदर बैठने के बाद इंजन की साउंड बिल्कुल भी नहीं आती। उस समय भी मारुति ने नॉइस कैंसलेशन पर बहुत अच्छा काम किया। तो दोस्तों ये थी आज की एक स्टॉक कंडीशन कार। इस गाड़ी की कंप्लीट डिटेल्स देने से पहले मैं आपके साथ कुछ बेसिक डिटेल्स शेयर करना चाहता हूँ हमारी गाड़ियों के बारे में। कुछ भाई लोग बोलते हैं सर आप वीडियो में प्राइस शेयर कर दिया करो। भाई वीडियो में हम प्राइस शेयर नहीं कर सकते। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको गाड़ी की कंप्लीट डिटेल्स मिलेंगी। गाड़ी का प्राइस भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। वीडियो में प्राइस इसलिए शेयर नहीं कर सकते क्योंकि कुछ भाई लोग होते हैं जो इनकी कीमत जानते हैं और जो कुछ लोग होते हैं वो इनकी कीमत नहीं जानते। वो सोचते हैं 2003 Model गाड़ी है, Model के हिसाब से मिलेगी। तो भाई Model के हिसाब से तो आपको मार्केट में मिलेगी, हमारे पास नहीं मिलेगी Model के हिसाब से। गाड़ी का कलर देखिए यार, आज भी बिल्कुल एक मक्खन की तरह चमक रही है और कहीं से रीपेंट भी नहीं मिलेगी। कुछ भाई लोग बोलते हैं सर आपकी गाड़ी अगर कहीं से भी रीपेंट हो तो उन सभी को मैं कहना चाहूँगा आप हमारे ऑफिस Hanumangarh, Rajasthan पे विजिट कीजिए, पूरी गाड़ी चेक करवाइए, उसके बाद आप बाय कीजिए। आप पूरी तरह इंडिपेंडेंट हैं, बिल्कुल फ्री माइंड होकर आइए। अब बात करते हैं इस गाड़ी की डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों ये गाड़ी 2003 का Model है, 2003 Model गाड़ी है, First Owner कार है, ऑल original paint के साथ है। आप देख ही रहे हैं गाड़ी बिल्कुल एक शीशे की तरह चमक रही है। ये ओरिजिनल कार है दोस्तों, रीपेंट गाड़ी ऐसे कभी नहीं चमकती।
दोनों चाबी मिलेगी। गाड़ी में अभी नए टायर्स डलवाए गए हैं, उनका आपको जीएसटी बिल भी मिलेगा। पूरी गाड़ी में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसकी आरसी दिसंबर 2023 तक रिन्यू है। Full Insurance है विद 50 परसेंट NCB. इसका मतलब है इस गाड़ी का इंश्योरेंस क्लेम आज तक नहीं लिया गया है। अब बात करते हैं इसकी आरसी रिन्यूअल के बारे में। अगर आप नॉन एनसीआर एरिया से बिलोंग करते हैं तो इसकी आरसी दिसंबर 2023 के बाद फिर से एक्सटेंड हो जाएगी पाँच साल के लिए। पेट्रोल गाड़ी में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, रिन्यूअल हो जाती है अगर आप नॉन एनसीआर एरिया से हैं तो। अब कुछ भाई लोगों के मन में एसी को लेकर डाउट रह गया तो उन सभी को मैं बता दूं कि आप इसके अंदर आफ्टर मार्केट एसी इंस्टॉल करवा सकते हैं, या तो मारुति की ओरिजिनल वर्कशॉप से या किसी बढ़िया मैकेनिक से इसके अंदर आप एसी फिट करवा सकते हैं, जिसके चार्जेस आपको लगभग ten to eleven thousand rupees pay करने पड़ेंगे। और उसके बाद इसके इंजन पे भी कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इसकी ओरिजिनल एसी किट कंप्लीट मिलती है आज भी मार्केट में। इस गाड़ी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इस गाड़ी के सभी स्पेयर पार्ट्स आज भी मार्केट में Available हैं, वो भी बहुत कम प्राइसेस के साथ। तो दोस्तों ये थी इस गाड़ी की कंप्लीट डिटेल्स। अगर आप इसके प्राइस के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी प्राइस डिटेल्स मिल जाएंगी। आप हमारे Instagram page auto care double four double four को फॉलो कीजिए, क्योंकि जैसे ही हमारे पास कोई नई स्टॉक कंडीशन गाड़ी आएगी तो हमारे Instagram page auto care double four double four पर आपको अपडेट मिलता रहेगा। इसके अलावा अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा एक व्हाट्सएप नंबर मिलेगा। आप हमें व्हाट्सएप पर कॉल या टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं ऑफिस टाइम में। तो दोस्तों ये थी आज की कंप्लीट वीडियो। ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऑटो केयर युटुब चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।